गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे डिज़ाइन ऑफ क्वेश्चन पेपर, कि हमारे मैथमेटिक्स के क्वेश्चन पेपर का डिज़ाइन किस प्रकार का होता है। ये आपको ब्लूप्रिंट में सब जगह मिल जाएगा लिखा हुआ। टेंथ का है, एटी मार्क्स का होता है, सप्लीमेंट्री में भी यही आएगा जो कंपार्टमेंट के बच्चे देंगे, और एनुअल बच्चों में भी यही पेपर आएगा। वेटेज टू ऑब्जेक्टिव्स, अब यहाँ पे कितने कितने नंबर का क्या आएगा, यहाँ पे आपने पढ़ा होगा कि इसका मीनिंग क्या होता है बच्चों, इसका मीनिंग होता है नॉलेज, यानी कि आपके पास 50% पेपर, 50% कितना, 80 का 50% कितना हो गया, 40, 40 मार्क्स का पेपर आपका नॉलेज का होगा, जो जर्नल होता है, जिसको सब बच्चे इजीली कर सके। उसके बाद 30% जो पेपर होता है वो अंडरस्टैंडिंग का होता है, क्या वो कितनी अंडरस्टैंडिंग है, समझ है, उसमें 24 नंबर का आपको वो आना है। उसके बाद ई, ई में आपको यहाँ पे क्या करना है, 10% आपको फिर थोड़ा सा इजी पेपर होता है, और उसके बाद जो 10% पेपर होता है वो डिफिकल्ट होता है, उस वो पेपर थोड़ा सा टफ माना जाता है। और इस प्रकार आपके पास 50, 30, 10, 10, 100% 80 मार्क्स का ये पेपर हुआ। उसके बाद अब ये ई यानी कि ऐसे टाइप क्वेश्चन तीन आते हैं। अभी हम ये भी डिस्कस करेंगे किस कौन से तीन आएँगे, किन चैप्टर्स में से तीन आएँगे। ये तीन आएँगे फाइव फाइव मार्क्स के, और हमारे पास ये फिफ्टीन मार्क्स हो जाएँगे। यहाँ टाइम डिवाइडेशन भी इन्होंने लिखा होता है कि थर्टी मिनट्स में आपने ये करने हैं। उसके बाद short answer, short answer five questions आएँगे। शॉर्ट आंसर बोलते हैं बच्चों थ्री मार्क्स वाले को, ऐसे टाइप बोलते हैं यहाँ पे फाइव मार्क्स वाले को, और वेरी शॉर्ट आंसर कितने हो गए, टू मार्क्स वाले, यानी कि फाइव क्वेश्चन आपके पास टू मार्क्स वाले आएँगे। और ओ मीन्स ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ये फोर्टी मार्क्स के होंगे। कितने के होंगे ये, फोर्टी मार्क्स के फोर्टी क्वेश्चन होंगे। परंतु बोर्ड ने बच्चों इस बार इसमें भी चेंजिंग की है, ये फोर्टी मार्क्स में से ट्वेंटी फोर क्वेश्चन आपके पास मल्टीपल चॉइस होंगे और सिक्सटीन क्वेश्चन जो है one line question, one word question, जिसमें आपको आंसर देना होगा, वो फिलिंग द ब्लैंक्स भी होते हैं, वन वर्ड क्वेश्चन भी हो सकते हैं, वन लाइन क्वेश्चन भी हो सकते हैं। तो इस प्रकार आपके पास ये जो फोर्टी क्वेश्चन है इनका भी यहाँ पे बाइफर्केशन किया गया। दोबारा बताता हूँ, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और ये जो है आपके पास one word, one line, right wrong, filling the blanks, इस प्रकार के ये क्वेश्चन होंगे। इसमें तो आप केवल ऑप्शन देख के आंसर लिख दोगे, परंतु ये आपको अपने पास से लिखने हैं इन सिक्सटीन के आंसर। इस सिक्सटीन के आंसर आपको बुक में नहीं मिलेंगे, क्वेश्चन पेपर में नहीं मिलेंगे। तो आपको यहाँ समझ में आ गया होगा कि आपके पास टोटल क्वेश्चन हो कितने हो गए, 53। कितने क्वेश्चन हो गए टोटल? 53। 40 क्वेश्चन 1 मार्क्स के, 5 क्वेश्चन 2 मार्क्स के, 5 क्वेश्चन 3 मार्क्स के और 3 क्वेश्चन 5 मार्क्स के। बच्चों यहाँ पे भी फिर कुछ एक चीज और होती है कि जो ये 3 क्वेश्चंस होते हैं इनमें से 2 क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिनके अंदर आपको ऑप्शन मिलेगा। क्या मिलेगा उनके अंदर आपको? ऑप्शन। उनमें और लिखा होता है अथवा लिखा होता है, या तो वो करो या ये करो। उसमें आपको 2 क्वेश्चन होंगे, एक करना होता है। अब बच्चों हमारे पास नेक्स्ट चीज क्या है कि हमारा यहाँ पे स्कीम ऑफ सेक्शंस, हमारे पास 4 सेक्शन होंगे, ए बी सी डी। अब ए बी सी डी आपको समझ में नहीं आए होंगे, ए बी सी डी कैसे होंगे। ए सेक्शन हो गया 5 मार्क्स का, बी सेक्शन हो गया 3 मार्क्स का, सी सेक्शन हो गया 2 मार्क्स का और डी सेक्शन हो गया ऑब्जेक्टिव का। इस प्रकार हमारे पास क्वेश्चन पेपर बनता है। अगले पॉइंट देखो, internal choice in long questions. ऐसे टाइप क्वेश्चन में 2 क्वेश्चंस के आपके पास इंटरनल चॉइस होगी, जिसमें मैं ऊपर बता रहा था आपको अथवा होता है। और डिफिकल्टी लेवल अभी ऊपर सबसे पहले बताया आपको 10% डिफिकल्ट लेवल होता है और 50% तो एवरेज होता है और 40% आपका बिल्कुल इजी होता है, जिसको हर एक बच्चा कर सके, जिसने क्लास लगाई है वो हर बच्चा इसको कर लेगा। अब हम डिस्कस करते हैं कि किस चैप्टर में से कितने मार्क्स का आना है। अब सबसे पहले देखिए रियल नंबर्स। अब रियल नंबर में से 4 मार्क्स का आना है। बच्चों ये 4 मार्क्स के यहां से आप ध्यान करेंगे चारों के चार क्वेश्चन 1 1 मार्क्स के आने हैं आपको। चारों के चार क्वेश्चन कितने आने? 1 मार्क्स के आने। ये 1 वर्ड का भी हो सकता है, ये फिलिंग द ब्लैंक्स भी हो सकते हैं, ये राइट रॉन्ग भी हो सकते हैं, ठीक है। इसको आपने यहीं पे ध्यान रखना। अब यहां पे इन्होंने लिखा है चैप्टर नंबर 2 3 4, ये 18 मार्क्स का है। कितने का है? 2 3 4 का 18 मार्क्स का। बच्चों इस 18 मार्क्स में से इन तीनों चैप्टर में से 1 1 मार्क्स के 8 क्वेश्चन आने हैं। कितने बताया हमने आपको? 1 1 मार्क्स के 8 क्वेश्चन। 2 मार्क्स का इसमें से 1 क्वेश्चन आना है, 3 मार्क्स का इसमें से 1 क्वेश्चन आना है और 5 मार्क्स का भी इसमें से 1 क्वेश्चन आना है, ठीक है। इस प्रकार हमारे पास कितने हो जाएंगे? 8, 8 और 2 10, 10 और 3 13, 13 और 5 18। बच्चों इस क्वेश्चन में आपको इंटरनल चॉइस मिलेगी। इस क्वेश्चन में आपको क्या मिलेगी? इंटरनल चॉइस मिलेगी। 2 क्वेश्चन होंगे इनमें से और 2 में से आपको एक करना होगा। ये आपने भूलना नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है कि आप कभी वहां दोनों करने लगो, दोनों ही नहीं करने, जो आपको ज्यादा अच्छे से आता है उसको करना है। उसके बाद आता है हमारे पास नेक्स्ट अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एपी, ये 7 मार्क्स का आना है। 7 मार्क्स के में बच्चों इसमें से एक आपके पास एक एक नंबर के 4 क्वेश्चन आने हैं। कितने क्वेश्चन आने एक एक नंबर के? 4। और तीन नंबर का एक क्वेश्चन आना है। तीन नंबर कितने आने? एक क्वेश्चन। इस प्रकार आपके सेवन हो जाएँगे। इसमें से आपने बड़े बच्चों बड़ा क्वेश्चन ज़्यादा तैयार करने की आपको ज़रूरत नहीं है। इसका लाभ आपको ये होगा कि जो क्वेश्चन जिसमें से बड़े आने उसमें से बड़े तैयार करें, जिसमें से बड़े नहीं आने आप उसको मत छेड़ें। उसके बाद देखिए ट्रायंगल, सर्कल और कंस्ट्रक्शन, इसका सारे का एक पोर्शन बनता है। ये फिफ्टीन मार्क्स का आना है। इसमें से आपको वन वन मार्क्स के सेवन क्वेश्चन आने हैं और थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन आना है बच्चों और फाइव मार्क्स का एक क्वेश्चन आना। यहाँ अगले वाले में देखो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ये छह मार्क्स की आनी है आपके पास। इसमें वन वन मार्क्स के चार क्वेश्चन होंगे और टू मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा। ये भूलना नहीं है, इसमें आपको ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन डेवलप करने की जरूरत नहीं है तैयार करने की। उसके बाद एट्थ और नाइन्थ, यानी कि ये चैप्टर है आपके इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री और सम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। इसमें आपके पास वन वन मार्क्स के थ्री क्वेश्चन आने हैं बच्चों, टू मार्क्स का वन क्वेश्चन आना है और फाइव मार्क्स के फिर वन क्वेश्चन आना है। इसमें आपको ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन में से आपको या तो ये करना है या उसके बाद देखेंगे आपके पास क्या है। अगले में क्या है, रिलेटेड टू सर्कल और surface area of the and the volume. इसमें से आपके पास बच्चों वन वन मार्क्स के फाइव क्वेश्चन आने हैं और टू मार्क्स का वन क्वेश्चन आना है और थ्री मार्क्स का भी वन क्वेश्चन आएँगे, हो गए फाइव और टू सेवन और थ्री टेन हो गए। अगले में देखो statistics and probability ten marks की आनी है। इसमें से वन वन मार्क्स के बच्चों फाइव क्वेश्चन आएँगे, टू मार्क्स का वन क्वेश्चन आएगा और थ्री मार्क्स का वन क्वेश्चन आएगा। तो इस प्रकार आपके ये क्वेश्चन के सिस्टम होगा। अब देखो टोटल कर लेते हैं कितने क्वेश्चन होंगे। यहाँ पे फोर क्वेश्चन थे वन वन मार्क्स के, फोर एट ट्वेल्व सिक्सटीन और seven twenty three, twenty three, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, thirty five और ये फोर्टी। ये टोटल वन वन मार्क्स के आपके पास फोर्टी क्वेश्चन हो गए। ठीक है, इसी प्रकार टू मार्क्स से देखो one two three four five, two two marks के फाइव हो गए, थ्री थ्री मार्क्स से देखो one two three four five, ये भी फाइव हो गए और फाइव मार्क्स के ये थ्री क्वेश्चन। इस प्रकार आपका बच्चों ये क्वेश्चंस का सिस्टम होगा। मुझे उम्मीद है ये आपके पास जो मार्क्स डिवीजन है आपको परीक्षा की तैयारी करने में काफी मदद करेगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो नीचे लाल रंग से लिखा है सब्सक्राइब, प्लीज उस पर वो उस बटन को दबाइए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अब यहाँ पे हम साइंस के क्वेश्चन पेपर की डिजाइनिंग की बात करेंगे। आपको सबको पता होगा ये ढाई घंटे का होना है, सिक्सटी मार्क्स का आएगा। इसमें से फोर्टी परसेंट बच्चों नॉलेज का कोई पेपर होता है, ट्वेंटी फोर मार्क्स का, यानी कि अंडरस्टैंडिंग का आपके पास थर्टी परसेंट होगा, एटीन मार्क्स का होगा, ट्वेंटी परसेंट एप्रिसिएशंस का होता है और टेन परसेंट एक्सप्रेशंस का होता है कि यार हंड्रेड मार्क्स का हो गया और सिक्सटी, हंड्रेड परसेंट हो गया और सिक्सटी मार्क्स का आपका यहाँ पे पेपर हो गया। नेक्स्ट हैगा इसके अंदर बच्चों weightage of form of questions. अब जो ऐसे टाइप क्वेश्चंस है आपके पास थ्री आने हैं, यानी कि फाइव फाइव मार्क्स के जो क्वेश्चंस होते हैं उसको हम ऐसे टाइप क्वेश्चन बोलते हैं, वो हमारे पास कितने आने हैं बच्चों, थ्री आने हैं। ये फाइव मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, इसको हम ऐसे टाइप बोलते हैं। और शॉर्ट आंसर क्वेश्चन जो थ्री मार्क्स के होते हैं वो हमारे पास थ्री आने हैं, हर सेक्शन में से उसके अंदर थ्री आएँगे। और वेरी शॉर्ट आंसर हमारे पास वो भी थ्री आएँगे, टू मार्क्स वाले, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है हमारे पास थर्टी मार्क्स के आएँगे, थर्टी क्वेश्चन आएँगे। अब बच्चों ये ध्यान रखना है, यहाँ पे थर्टी में से फोर्टी परसेंट और सिक्सटी परसेंट यानी कि एटीन मार्क्स के हमारे पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और ट्वेल्व मार्क्स के हमारे पास वन वर्ड क्वेश्चन होंगे। वन वर्ड होते हैं, हो सकते हैं राइट रॉन्ग हो सकते हैं, फिलिंग द ब्लैंक्स हो सकते हैं। तो ये आपने ध्यान रखना है, क्योंकि इसमें आप बोर्ड ने इस बार क्या किया है, सिक्सटी परसेंट और फोर्टी परसेंट का एक रेशो बनाया है, जिस रेशो में हमें जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं थर्टी क्वेश्चन आने हैं, इसमें से सिक्सटी परसेंट यानी कि एटीन क्वेश्चन आपके पास, एटीन मार्क्स के एटीन क्वेश्चंस मल्टीपल चॉइस होंगे और थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व क्वेश्चन यानी कि ट्वेल्व मार्क्स के आपके पास one word question, one line question या आपके पास ये फिलिंग द ब्लैंक्स हो सकते हैं, राइट रॉन्ग हो सकते हैं, जिसमें से आपने अपने पास से इसको लिखना है। इसमें भी बच्चों आपने पेपर का team of sections A B C D, A में आपके पास लॉन्ग क्वेश्चंस हो गए, बी में शॉर्ट आंसर, सी में वेरी शॉर्ट आंसर और डी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो जाते हैं। यहाँ पे भी वही होता है कि जो इंटरनल्स क्वेश्चंस हैं उसके अंदर फाइव मार्क्स के जो दो क्वेश्चन है उनके अंदर दो में आपको ऑप्शन मिलेगा। टेन परसेंट पेपर बच्चों डिफिकल्ट होता है, डिफिकल्टी लेवल क्या है, फोर्टी परसेंट एवरेज होता है और फिफ्टी परसेंट ईजी होता है। ये आपने ध्यान रखना, फिफ्टी परसेंट बिल्कुल ईजी होता है, नाइन्टी परसेंट पेपर तो हर बच्चे को करना आना ही चाहिए। अब यहाँ पर चैप्टर वाइज आप देखेंगे, रासायनिक अभिक्रिया, इसमें से फोर मार्क्स का आना है, इसमें से एक वेरी शॉर्ट आंसर आना है और एक दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने हैं। अब वेरी शॉर्ट आंसर दो नंबर का हो गया और दो नंबर के आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो गए, टोटल आपके चार नंबर हो जाएँगे। इसी तरह एसिड बेस और साल्ट में से फोर मार्क्स का आना है, फोर मार्क्स के में से क्या आएगा, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन एक और एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ये एक तीन नंबर का आएगा और एक एक नंबर का। इसी तरह से मेटल नॉन मेटल धातु अधातु में से टू मार्क्स का आना है। बच्चों इसमें से आपने फालतू कुछ नहीं तैयार करना है, बहुत बड़ा लेसन है। इसमें से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन टू मार्क्स के आने हैं। उसके बाद जैव प्रक्रम है, इसमें एट मार्क्स का आना है। एट मार्क्स के में आपके पास एक ऐसे टाइप क्वेश्चन आना है, यहाँ से आपने ध्यान रखना है, इसको भूलना नहीं है। ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आपको पेपर में आना है, इसमें से दो क्वेश्चन आपने आने और करके, या तो आपने ये करना या ये करना, और एक आपको थ्री ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आने हैं, भूलना नहीं है, ये समझ आना चाहिए आपको। उसी तरह से जनन वाला जो प्रोडक्शन वाला रिएक्शन है, रिप्रोडक्शन वाला, उसमें सेवन मार्क्स का आना है। सेवन मार्क्स में से आपके पास short answer question one marks के आने, यानी कि तीन नंबर का एक क्वेश्चन आना है। वेरी शॉर्ट आंसर दो नंबर के होते हैं, वो एक क्वेश्चन आना है। दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैंगे, आपके पास सेवन मार्क्स हो गए। उसके बाद प्रकाश, उसमें से फोर मार्क्स का आना है, एक शॉर्ट आंसर क्वेश्चन यानी कि थ्री मार्क्स का, एक ऑब्जेक्टिव हो गया, ठीक। उसके बाद आप देखेंगे मानव नेत्र, बच्चों मानव नेत्र में से केवल आपके पास दो क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आने हैं, इसमें से बड़ा क्वेश्चन आपको तैयार करने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद ऊर्जा के स्रोत, इसमें से फोर मार्क्स का आना है, फोर का फोर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, ये आपको ध्यान रखने हैं, इसमें बड़ा क्वेश्चन कोई तैयार करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट चैप्टर है कार्बन का। कार्बन कल चैप्टर में से आपको थ्री मार्क्स का आना है, तीन का तीन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, वो आपके तीन मार्क्स के होंगे। उसके बाद आवर्त वर्गीकरण फाइव मार्क्स का आना है, ये ध्यान रखना है, इसमें से फाइव मार्क्स का ऐसे टाइप क्वेश्चन आना है आवर्त वर्गीकरण में से, इसको भूलना नहीं है, इसको आपने अच्छे से तैयार करना, इसमें हो सकता है आपको ऑप्शन मिल जाए। उसके बाद नियंत्रण समन्वय, इसमें से केवल टू मार्क्स का आना है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। उसके बाद अनुवांशिकता, अनुवांशिकता में से फिर टू मार्क्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वन वन मार्क्स के। फिर विद्युत वाला लेसन है, इसमें से आपके पास very short answer question one marks के, यानी कि आप ध्यान रखना है कि इसमें से दो नंबर का क्वेश्चन आना है, एक एक नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आना है। बच्चों यहाँ पे क्या है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव फाइव मार्क्स का ऐसे टाइप क्वेश्चन आना है, इसमें आपको फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आना है, भूलना नहीं है। इसमें आपको जो है ऑप्शन भी मिलेगा, इसमें या इसमें कोई से एक में ऑप्शन मिलेगा, एक में नहीं मिलेगा। आपने इसमें बच्चों क्या ध्यान रखना, अक्सर इसमें से मोटर वाला क्वेश्चन आपको पेपर में पूछ लेते हैं, विद्युत मोटर, इसलिए आपने उसकी तैयारी करनी है। इसमें कई बार एग्जामिनर क्या करते हैं, आपको दो नंबर का और तीन नंबर का दो पार्ट में क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो इसको आपने ध्यान से करना है, इस लेसन को ही पूरे ढंग से कीजिए। फिर आता है पर्यावरण, पर्यावरण में से थ्री मार्क्स का आना है, ऑब्जेक्टिव होगा तीनों नंबर के। और फिर प्राकृतिक संसाधन, इसमें से आपको टू मार्क्स का आना है। इस प्रकार आपके टोटल जो है बच्चों थर्टी नाइन क्वेश्चंस बन जाएंगे और मार्क्स आपके सिक्सटी हो गए। तो आपने इस हिसाब से अपनी तैयारी करनी है। जिन क्वेश्चंस में हमने आपको बताया कि ऐसे टाइप क्वेश्चन आएंगे, अब दोबारा बता देता हूँ ऐसे टाइप किस किस में से, जैव प्रक्रम वाले में से बताया, आवर्त वर्गीकरण वाले में से बताया और विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव वाले में से हमने आपको बताया। आप इनकी ठीक ढंग से तैयारी करें। बेस्ट ऑफ लक, आप सब परीक्षाओं में खूब अच्छे अंक लेके पास हों। Please like, share and subscribe this channel.